Hello friend, welcome to my channel. आज हम वीडियो पर कैराक्सोल आई ड्रॉप के फ़ायदे और उपयोग के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। तो आइए हम कैराक्सोल आई ड्रॉप के बारे में बात करते हैं। यह आई ड्रॉप सतह पर खरोंच की अनुभूति को दूर करके और किसी भी दूषित या हानिकारक कणों को बाहर निकालकर आराम से सुधार करता है। इसमें पोटेशियम आयोडाइड होता है और इसका उपयोग आँखों के अवशोषण में सुधार के लिए किया जाता है। यह आँखों की जलन, खुजली, लाली और परेशानी को कम करता है। इस आई ड्रॉप में पोटेशियम आयोडाइड, सोडियम क्लोराइड और कैल्शियम क्लोराइड है। यह आई ड्रॉप आँखों को चिकनाई और आराम देने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें पोटेशियम आयोडाइड होता है, जिसका उपयोग आँखों में अवशोषण को बेहतर बनाने के लिए किया जाता है और यह आँखों की जलन, खुजली, लालिमा और परेशानी को कम करने में काफ़ी मदद करता है। इस आई ड्रॉप का इस्तेमाल लेबल पर बताए अनुसार या फिर अपने चिकित्सक के सलाह के अनुसार उपयोग करना चाहिए। इसके लिए उपयोग से पहले लेबल को ध्यान से ज़रूर पढ़ें। साथ ही नोजल को हाथों से न छुएं और सीधी धूप से दूर ठंडी और सूखी जगह पर ही स्टोर रखें और साथ ही बच्चों की पहुंच से दूर भी रखें। इसके साथ ही कैरासोल आई ड्रॉप खनिज और इलेक्ट्रोलाइट्स नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। इसका उपयोग प्रभावित व्यक्तियों में लेंस के भीतर स्पष्टता और दबाव बनाए रखकर मोतियाबिंद को रोकने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग उन मोतियाबिंद रोगियों में दृष्टि साफ करने के लिए भी किया जाता है जिनमें ऑपरेशन से पहले लेंटिकुलर अपारदर्शिता और ऑपरेशन के बाद पोस्टीरियर कैप कैप्सुलर अपारदर्शिता होती है। विशेष रूप से उन लोगों में जिनकी मोतियाबिंद सर्जरी अनियंत्रित उच्च रक्तचाप, मधुमेह मेलेटस, गंभीर रक्तस्राव विकारों और गंभीर रक्तस्राव विकारों जैसे कारणों से स्थगित कर दी गई है। साथ ही श्वसन संबंधी विकार। इसका उपयोग मोतियाबिंद के गठन में देरी करने और लेंस को सामान्य पोषण बनाए रखने के लिए भी किया जाता है। इसका उपयोग मोतियाबिंद के रोगियों में दृष्टि भटकाव को रोकने के लिए भी किया जाता है। कैरासोल आई ड्रॉप का उपयोग करने से पहले यदि आपकी आँखों को किसी अन्य समस्या से पीड़ित है या किडनी की समस्याएं या और लीवर की समस्याएं हैं तो डॉक्टर को सूचित ज़रूर करें।
साथ ही इस आई ड्रॉप को गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाएँ, साथ ही 18 वर्ष से कम उम्र वाले बच्चों को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके लिए डॉक्टर से परामर्श करने के बाद ही इसका उपयोग करें। इस आई ड्रॉप के उपयोग से जुड़े कुछ साइड इफ़ेक्ट जैसे आँखों की लालिमा, सूजी हुई आँखें, धुंधली दृष्टि, आँखों में परेशानी और चक्कर आना हो सकते हैं। यदि इनमें से कोई भी लक्षण होते हैं और जल्द ही समाप्त नहीं होते हैं तो इस आई ड्रॉप का इस्तेमाल बंद कर देना चाहिए। तो फ्रेंड, डॉक्टर के अनुसार यह आई ड्रॉप पूरी तरह से सुरक्षित है। Caracsol eye drop मोतियाबिंद को रोकने में मदद करता है। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं, अपने हाथों को अच्छी तरह से धोएं और ड्रॉपर का उपयोग करके प्रभावित आंख में बूंद डालें। आपका नेत्र रोग विशेषज्ञ आपकी उम्र, शरीर के वजन और रोग की स्थिति के आधार पर आपके लिए सही खुराक और अवधि निर्धारित करता है।